दोस्तों, चैनल अवेयर India में आप सभी का स्वागत है, इस्तकबाल है। चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन दबाना नहीं भूलिएगा। चलिए बात करते हैं पूरे देश के लॉकडाउन को लेकर के। जयपुर की बात करते हैं तो जयपुर पुलिस के सभी अधिकारियों ने एक मैसेज शहर के वासियों को कमिश्नरेट पर एक फ़ोटो के ज़रिए लिख कर दिया, वी स्टे एट वर्क फॉर यू स्टे एट होम फॉर योर फैमिली का मैसेज देकर कहा कि हम आपके लिए अपने काम पर रुके हुए हैं, तो आप अपने परिवार के लिए अपने घर पर रुकिए। शानदार मैसेज देकर पुलिस ने अपनी पूरी जिम्मेदारी निभाई तो पुलिस के जवान भी अपनी मुस्तैदी के साथ में अपने काम को अंजाम दे रहे हैं। जयपुर शहर के थाने के सभी पुलिस वाले अपने अपने काम को अंजाम दे रहे हैं। चलिए बात करते हैं जयपुर शहर को लेकर के, तो उसमें पांचवा दिन कर्फ्यू का जयपुर के लिए घातक रहा। जयपुर के रामगंज बाजार में मुबारक हुसैन नामक व्यक्ति एक संदिग्ध पॉजिटिव पाया गया। 1 किलोमीटर तक का रामगंज में दोनों तरफ कर्फ्यू लगा दिया गया है। 12 तारीख को ओमान से जयपुर आया था। 2 दिन पहले बुखार हुआ, डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने उसे s.m.s. जाने के लिए कहा। टेस्ट तीन, उसके तीन टेस्ट हुए जिसमें तीनों नेगेटिव आए, मगर 2 टेस्ट शुक्रवार के होने बाकी हैं, वो शुक्रवार को होंगे। उसके परिवार को आर आर सी एच के आइसोलेशन में रखा गया है एहतियात बतौर। लेकिन एक मंज़र अजीब और गरीब देखने को मिला कि जो लोग जयपुर से बाहर के आए हुए हैं उनका क्या हाल है। चलिए हम बताते हैं आपको। जयपुर हसनपुरा के इलाके में जब गुजर रहे थे, वहाँ देखा कुछ युवक पैदल जा रहे हैं, उनके पीछे बैग लटके हुए। उनसे पूछा गया कहाँ जा रहे हैं, तो उन्होंने बताया कि अपने घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। मालूमात करने में पता चला कि मध्य प्रदेश के मुरैना शहर के रहने वाले हैं और अपने घर जा रहे हैं। उनसे पूछा तो उनसे बताया कि उनकी एक की माता बीमार है, दूसरे का बच्चा बीमार है, उनके लिए वो पैदल ही निकल गए। थोड़ा आगे चलने के बाद में अजमेर रोड पर मालूम हुआ कि 15-20 युवक पैदल बैग लटकाए हुए जा रहे हैं। पूछ मालूमात करने पर पता लगा कि आगरा से 150 किलोमीटर आगे उनका घर है, वहाँ जा रहे हैं। 150 किलोमीटर लगभग करीब साढ़े चार सौ, पाँच सौ मीटर किलोमीटर का रास्ता उनका रहेगा। जब मालूमात हुई तो उनसे बताया कि उन्होंने बताया कि बेलदारी का काम करते हैं, कर्फ्यू के एक दिन पहले आए थे, काम किया, दिहाड़ी मिली, वो पूरी खुद हो गई, मगर अब कुछ खाने पीने को भी नहीं है, पैसा भी नहीं है, घर जाने के लिए कोई साधन भी नहीं है, तो इसलिए मजबूरन पैदल ही अपने घर की तरफ रवाना हुए।
देश और प्रदेश की स्थिति सामने आ रही है। ऐसे लग रहा है कि 80-90 साल पुराना ज़माना आ गया है। जिधर देखो सब कुछ थमा हुआ है, कहीं आने जाने का साधन नहीं मिल रहा, मजबूरी में लोग घरों पर पैदल जा रहे हैं। ऐसे हालात में क्या कैसे होगा? दो दिन पहले खबर मिली थी कि गुजरात की से कुछ मजदूर राजस्थान आए हैं, करीब 500 से 600 किलोमीटर का सफ़र तय करके। ऐसी स्थिति में जो लोग बाहर के मजदूरी करने के लिए दूसरे शहरों में आए उनका क्या हाल होगा? क्या वो पैदल घर तक पहुंच पाएंगे? सरकार ऐसे लोगों के लिए क्यों नहीं सोच रही है? उनके लिए कोई साधन क्यों उपलब्ध नहीं करवा रही है? मजबूर व्यक्ति अपने परिवार से मिलने के लिए बेताब है, घर जा नहीं पा रहा है, मजबूरन उसको पैदल जाना पड़, पड़ रहा है। आखिर सरकारें क्या सोच रही है लोगों के लिए? जो सरकार, केंद्र सरकार ने या राज्य सरकार ने फंड जारी किए हैं, क्या लोगों तक पहुंच पाएगा? क्या सरकारें उस पर ध्यान रखेगी? गरीबों को उनका हक मिल पाएगा? राशन मिल पाएगा? सवाल दिमाग में बहुत गूंज रहे हैं। भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है और बाज़ारों में सामान ख़त्म होता जा रहा है। बिग बाज़ार में टमाटर बावन रुपये किलो मिल रहा है। सरकार काला बाजारी नहीं रोक पा रही है, सिर्फ बैठकर फैसले सुना रही है। जिन पर किश्तें का भार है वो कैसे किश्तें चुकाएंगे? क्या किश्तों के लिए सरकार उनके लिए कोई फैसला करेगी? काम कर नहीं पा रहे हैं, बाज़ार व्यापार सब बंद है, रुपया हाथ में नहीं है, परिवार का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा है। ऐसे में केंद्र सरकार ने एक बड़ा ऐलान और किया है कि तीन महीने तक लॉकडाउन कर डाला। एक चीज़ और बता दें हम कि जयपुर के सिविल लाइंस विधानसभा क्षेत्र में प्रताप सिंह खचारी आवास के ज़रिए से सैनिटाइजिंग करवाया गया। वहाँ के समाज सेवी और जयपुर ज़िला महासचिव मोहम्मद आरिफ खान ने अपने हाथों से सैनिटाइजिंग वहाँ पर किया और लोगों के घरों के दरवाज़ों पर, गाड़ियों पर सैनिटाइज़र का स्प्रे किया।
जयपुर में कर्फ्यू को पाँच दिन पूरे हो चुके हैं और अब स्थिति बिल्कुल गंभीर होती जा रही है, ख़ास तौर से उन लोगों के लिए जो जयपुर के बाहर के रहने वाले मज़दूर हैं, उनको ना आने जाने की सुविधा है, ना उनके खाने पीने का इंतज़ाम हो रहा है। उनके पास में इतना पैसा भी नहीं है कि वो यहाँ रुक सके। ना साधन मिल रहे हैं, ना बस मिल रही है, ना ट्रेन चल रही है। इसको देखते हुए यहाँ पर अजमेर रोड पर कुछ लोग इस वक्त हमें मिले हैं। यहाँ ये आगरा जा रहे हैं और पैदल यात्रा करेंगे। ये लोग अपने घरों के लिए रवाना हो चुके हैं। चलिए हम बात करते हैं इनसे कि ये किस तरीके से जाएंगे। बताइए, आप कहाँ जा रहे हैं?
आगरा से जाऊंगा जिला शाहजहांपुर यूपी।
यूपी। कितना दूर है आपका आगरा से?
यहाँ से है कम से कम चार पाँच सौ किलोमीटर होगा यहाँ से।
यहाँ से 400 किलोमीटर करीब होगा।
नहीं ज़्यादा ही होगा पाँच सौ पाँच सौ करीब।
500 करीब होगा।
हाँ हाँ जी।
जयपुर से 500 किलोमीटर की यात्रा ये पैदल यात्रा करेंगे, इनके पास कोई सुविधा नहीं है। बेहद अफसोस की बात है कि 21 दिन के लिए लॉकडाउन करने के बाद में ये नहीं सोचा गया कि जो जाने वाले, जो प्रदेश के लोग हैं उन वो क्या करेंगे, बाहर से आए हुए लोग अपनी ज़िंदगी को कैसे दूभर करेंगे। तो आप लोग क्यों जा रहे हैं वहाँ पर?
न खाने को है न कुछ रहने को है, कुछ कोई साधन ही नहीं। कमरा मकान मालिक कह रहा है जाइए भाई पैसे नहीं, मैं राशन कहाँ से दूँ?
आप मकान मालिक के लिए फ़ोन किया पुलिस वालों के कि वो आपको ज़बरदस्ती निकाल?
नहीं नहीं ज़बरदस्ती नहीं निकाल रहे थे, ज़बरदस्ती नहीं निकाले हैं, अपनी मर्ज़ी जा रहा हूँ।
अपनी मर्जी से जा रहे हैं।
खाने पीने की कोई सुविधा ही नहीं है तो क्या करेंगे वहाँ, काम भी नहीं चल रहा।
काम चल नहीं रहा है।
क्या करते हैं आप लोग?
बेलदारी कर रहा हूँ साहब जी, बेलदारी कर रहा हूँ।
एक दिन काम मिला, फिर दूसरे दिन कर्फ्यू लग गया।
बाईस को इक्कीस को काम किया, बाईस को कर्फ्यू लग गया। जो चार चार सौ रुपये पाँच पाँच सौ कमाए उसका कहीं आटा ले लिया, कहीं सब्जी कुछ भी ले लिया, बनाया खाया, दो तीन दिन खाया बस। उसके बाद कल से भूखे हैं, इसीलिए मैंने बैग उठा ली, सब जने चल रहे हैं, पैदल जाएंगे क्या करेंगे, एक रुपये जेब में नहीं है।
आपका नाम क्या है?
लालू।
कहाँ रहते हैं आप?
बागरोटा।
बागरोड। कहाँ जा रहे हैं?
एम पी।
एमपी। तो कैसे जाओगे? बस है, ट्रेन तो है ही नहीं, तो फिर पैदल जाएंगे।
पैदल ही जाएंगे सर हम तो।
कितना किलोमीटर करीब है?
तीन सौ किलोमीटर है।
तीन सौ किलोमीटर।
तीन सौ किलोमीटर। एमपी में किस जगह जाएंगे?
मुरैना।
मुरैना।
मुरैना जाएंगे। तो यहाँ किस लिए आए हुए थे आप लोग?
यहाँ बेंदा ही करते हैं सर।
विदाई करते हैं।
हाँ।
तो यहाँ आपने किसी से कहा कि साहब हमारे को कोई रास्ता है या कोई टैक्सी या कुछ इस तरीके, या उस मका-, मालिक ने आपको कुछ पैसे वैसे कुछ एक्स्ट्रा दिए?
हाँ साहब, वहाँ से नहीं नहीं, मालिक ने कोई पैसा पैसा नहीं दिया। वहाँ अपना जो सौ नंबर होती है नहीं, उनसे कम उनसे बात किया मैंने।
हम्म। हाँ।
मैं सर मेरी माँ बहुत बीमार है, मैं गाँव जाऊँगा।
हम्म।
कि बस ट्रक कोई चल नहीं रही, किससे जाएंगे? नहीं हम तो पैदल जाएंगे।
हम्म। आपका नाम?
रमेश।
तो आप लोग एमपी क्यों जा रहे हैं अपने यहाँ से छोड़ करके?
यहाँ से काम धंधा नहीं है तो जाएंगे घर, बच्चा बीमार है, छोटा सा बच्चा है, वो बीमार है, उसका इलाज कराना है।
तो घर वाल जो जिसके यहाँ काम करते हैं उसने कुछ एडवांस पैसे दिए आपको?
हैं? हाँ, नहीं पैसे दिए हैं।
पैसे दिए। कितने दिन में पहुँचोगे वहाँ पर?
वहाँ पर अब पैदल जाएंगे तो तीन चार दिन में पहुँच जाएंगे।
तीन चार दिन में पहुँचोगे? तीन सौ किलोमीटर तीन चार दिन में कर लोगे कवर?
हाँ, तीन चार।
हाँ कर लेंगे, रात दिन चल देंगे।
अच्छा, कितने घंटे चलोगे रोज़ के?
हैं, रोज के चलेंगे तो साठ सत्तर किलोमीटर तो चलेंगे, मतलब थोड़ा परेशान हो जाएंगे तो आराम कर लेंगे और फिर चलेंगे। ऐसे कोई बान वगैरह मिल जाता है तो शायद वो मदद कर देता है तो उनके साथ चले जाएंगे।
ठीक है, आपका नाम?
सुरेंद्र। सुरेंद्र।